34 यहां पर function दिया हुआ है यहां क्या करा है कि then the value of a so that the function fx may be continuous at x equal to 0 अच्छा एक यह क्या value होगा जिसके लिए function a continuous may be continuous हो जाए यानि कि हो सकता है continuous हो जाए ठीक है तो चलिए देखते हैं लोग इसका पहले 0 पहना चेकरना होगा है left hand limit limit x tends to 0 power minus और function आपका fx limit x tends to 0 power minus fx के value 0 से लिए दन के लिए है 1 minus का cost 10x by में x square हम लोग इसका formula जानते हैं क्या जानते हैं इसका 2 sin square 5x हो जाएगा है ना और by में x square चलिए एक काम करते हैं यह two constant है बाहर कर लेते हैं limit x tends to 0 power minus sin square 5x और by में यहाँ पर ही देते हैं 25x square और यहाँ divide किया है तो यह multiply भी करेंगा 25 से समझें ना बात को यहाँ किसमें multiply कर जाएगा 50 अब हो जाएगा limit x tends to 0 power minus sin 5x by 5x का whole square तो 50 into 1 square यहाँ 50 हो जाएगा अब इसके right hand limit की बात करते हैं तो हो जाएगा limit x tends to 0 power plus और function आपका हो जाएगा limit x tends to 0 और power plus देखिए 0 से greater के लिए यह नहीं जी function रूट अंडर x by में रूट अंडर 625 प्लस रूट एक्स माइनस का 25 ठीक है यह है अब इसके बात देखिए इसके denominator को दो slice करते हैं ठीक है रूट अंडर x by रूट अंडर 625 प्लस का रूट एक्स माइनस 25 इंटू कर देते हैं रूट अंडर 625 प्लस रूट एक्स माइनस में है तो एक काम करिया भी सकते हैं लिमिट रूट अंडर 625 प्लस का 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 रूट अंडर 625 प्लस रूट अंडर 625 प्लस रूट अंडर 625 प्लस रूट अंडर x का स्कार माइनस 25 का स्कार चलिए आगे जखता है, limit x tends to 0 power में plus root x into root under 625 plus root under x plus 25 by में नीचे root हड़ जागा, 625 plus का root x और minus 25 का 625, यह इसे से कर जाएगा, यहाँ root x से root x हटा देंगे, बच जाएगा limit x tends to 0 power plus, यह देखो इसको कर देंगा, रूट अंडर 625 plus का root under x plus 25 और y में root x, यह इसे कर गया है, अब कुट कर जाते है, root under 625 plus का root 0 plus 25, तो यह हो जागा 25, यह भी 25, यह 50 आगया, तो उनों 50 आगया, अच्छा, आगर हमनों function का value 0 पर देखे तो a है, function का value 0 पर क्या है, a है, हमारे पास यह कह रहा है कि fx continuous, fx is continuous, at x equal to 0, तो 0 पर continuous है, तो हम लोग यहां पर लिख सकते हैं, कि इसका left hand limit जो होगा, वह equal होगा right hand limit के, और equal हो जाएगा आपके f0 के, 50, 50, a, a का value यहां से 50 आगया, a का value 50, यानि की option क्या हो जाएगा, b number हो जाएगा, समझ गया, type number को संदे,